एक बार फिर आप सभी का स्वागत है हमारे अपने चैनल पे। बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं बचे हुए आंसर। क्यों सर बचे हुए आंसर बोले तो यहाँ से चार मार्क का एक शॉर्ट नोट पॉसिबल है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि हमने बड़े बड़े आंसर्स कंप्लीट कर लिए चैप्टर नंबर टू के, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यस, हमने ओन कैपिटल के बारे में पढ़ लिया बच्चों, हमने बोरोड कैपिटल के बारे में पढ़ा, हमने ये दो दो मार्क के डिफाइन में आएंगे, कहाँ पे आएंगे, टू मार्क्स के लिए आएंगे। फिर हमने पढ़ा शेयर्स, शेयर्स में डिटेल में पढ़ा what is a equity share, what is a preference shares, right, types of preference shares. उसके बाद में हमने पढ़ा था borrowed capital, a capital which is borrow और लोन और liabilities taken by the company from outsiders, right. और ये बेटा क्या है, टेम्पररी कैपिटल है, इसके ऊपर कंपनी को क्या पे करना पड़ता है, इंटरेस्ट। जी हाँ, ये जितने भी दिख रहे हैं ना बेटा, ये जितने भी दिख रहे हैं इन सबके ऊपर इंटरेस्ट होगा। और यहाँ पे हम लोग क्या पे करेंगे, डिविडेंड। क्या पे करेंगे, डिविडेंड, क्योंकि ये ओनर है। डिविडेंड का मतलब पार्ट ऑफ प्रॉफिट। जी हाँ, बहुत ईजी, बहुत ईजी लैंग्वेज में इसके पहले हमने वीडियो बना चुके हो, तो अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ पहले वाले वीडियो देख लेना, आपको बहुत मज़ा आएगा, समझ में भी आएगा, और समझेगा तो लिखेगा बच्चा, याद रखना। आगे डिबेंचर, टाइप्स ऑफ डिबेंचर भी कंप्लीट कर चुके, तो अब बच्चा क्या, तो अब चार आंसर बड़े बड़े बच्चे जो आएंगे एग्जाम में, मोस्टली Public Deposits. यहाँ पे सिर्फ Public Deposit का आपको मीनिंग बताएंगे, Public Deposit होता क्या है वो समझाएंगे। उसके बाद का जो सेशन होगा वो होगा बॉन्ड्स। बॉन्ड्स के फीचर्स फोर मार्क्स के लिए एग्जाम में आ सकते हैं, या तो शेयर्स के फीचर्स आएंगे ये साल, या तो बॉन्ड्स के फीचर्स आएंगे, पर आएंगे पक्का चार मार्क्स के लिए, वो ध्यान रखना। एडीआर जीडीआर आपको फिलिंग द ब्लैंक्स में या ऑब्जेक्टिव में आता है, तो मैं कह सकता हूँ ये आपको ऑब्जेक्टिव में आ जाएगा, ये आपके चार मार्क के शॉर्ट नोट में आ सकता है। ये डिफाइन इसका पूरा चैप्टर है, Public Deposit का पूरा चैप्टर है जो डिटेल में हम आराम से पढ़ेंगे। तो आज के टॉपिक में हम लोग पढ़ने वाले हैं Public Deposit. यस, डिबेंचर हमारा लॉन्ग टर्म था, शेयर्स हमारा परमानेंट था। अब हमको कैसा कैपिटल चाहिए बेटा, शॉर्ट टर्म कैपिटल चाहिए। कौन सा कैपिटल चाहिए बेटा, शॉर्ट टर्म कैपिटल चाहिए। और ये शॉर्ट टर्म कैपिटल मिलता कहां से, शॉर्ट टर्म कैपिटल मिलता कहां से, वो पढ़ने वाले। तो जब कंपनी को किसकी जरूरत है बेटा, शॉर्ट टर्म कैपिटल की जरूरत है। किसकी जरूरत है बेटा, शॉर्ट टर्म कैपिटल की जरूरत है। तब कंपनी क्या इशू करती है, एक सर्टिफिकेट इशू करती है जिसके ऊपर क्या लिखा था, डिपॉजिट्स। क्या इशू करते हैं, डिपॉजिट्स। यस, आप गलत नहीं सोच रहे हो सर, पैसा तो हम बैंक में डिपॉजिट करते हैं। जी हाँ, जरा ये समझो कंपनी ने डिपॉजिट करना क्यों शुरू कर दिया, जरा ध्यान दो। एक बार जो है बैंक, ठीक है, आप जब बैंक में जाते हो, कोई भी एक जनरल आदमी बैंक में जाता है पैसा जमा करने, तो बैंक इसको सिक्स परसेंट इंटरेस्ट देती है। कितना देती बेटा, सिक्स परसेंट इंटरेस्ट।
सिर्फ सिक्स परसेंट। और अगर वही पैसा मैंने एफडी किया, फिक्स डिपॉजिट किया, ये है सेविंग अकाउंट, और मैंने अगर फिक्स डिपॉजिट किया तो बैंक दे देगी, कितना देगी? एट परसेंट, उससे ज़्यादा देती नहीं है। मैंने बैंक को पूछा, बैंक आप हमसे कैश लेते हो और सामने हमको क्या देते हो बेटा? इंटरेस्ट देते हो। मानते हो ये बात? बैंक क्या लेती है? कैश लेती है और इंटरेस्ट देती है। मैंने पूछा ये पैसे क्या बच्चे देते हैं तुमको? तुम डबल करके देते हो, तुम ब्याज देते हो, पैसे जाते कहाँ हैं तुम्हारे? तो बैंक बोलती है आपने जो पैसा दिया ना मुझे सिक्स परसेंट, वही पैसा हम बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज को देते। किसको देते? इंडस्ट्रीज को लोन में देते। मैं बोला अच्छा आप इंडस्ट्रीज को लोन देते हो तो इंडस्ट्री कितना देती है? इनको बारह से तेरह परसेंट या चौदह परसेंट तक भी इंटरेस्ट देती है। अच्छा, मैं बोला अच्छा गजब भैया, ये खेल बहुत बहुत भारी है भाई, हमारा पैसा लेके तुम ही पैसा कमा रहे हो, ये क्या बात हो गई? मतलब इन्होंने क्या कहा, मैं बैंक हूँ, मैं बैंक हूँ, मैं क्या करती हूँ, मेरे जेब से कुछ नहीं लाती हूँ, मैं क्या करती हूँ, आपसे, आप लोगों से पैसा लेती हूँ, आपसे पैसा लेती हूँ और इंडस्ट्री को पैसा देती हूँ, इंडस्ट्रीज को पैसा देती हूँ। आपसे लेती हूँ पैसा तो आपको इंटरेस्ट पे करती हूँ। जरा ध्यान से देखना बेटा, बहुत ज़्यादा डिटेल में बढ़ाओ। ये इंटरेस्ट देती है, इंटरेस्ट देती है और यहाँ से क्या ले लेती है बेटा? कैश लेती है। इंटरेस्ट कितना परसेंट देती है? सिक्स परसेंट। और वही कैश, वही कैश क्या करती है? लेंडिंग करती है। किसको? बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज को। और वहां पे क्या चार्ज करती है? तो यहां से क्या लेगी? इंटरेस्ट लेगी, यहां पे इंटरेस्ट देगी। बट जब इंटरेस्ट लेने की बात आती है ना बेटा, तो ये लोग तेरह परसेंट इंटरेस्ट लेते हैं, तेरह। तो इसके बीच का जो यहां से तेरह, यहां से देना है छह, तो बचा कितना परसेंट बेटा? तेरह और छह में सेवन परसेंट। ये सेवन परसेंट बैंक का क्या हो जाता है? सेवन परसेंट बैंक का क्या होता है? प्रॉफिट। मतलब बैंक अपने जेब से पैसा नहीं लाती है, पब्लिक का पैसा लोन देके लेती है। जब हम पैसा जमा करते हैं उसको बोलते हैं डिपॉजिट। क्या करते हैं बेटा? डिपॉजिट। तो इन भाई साहब की इंडस्ट्री वालों की आंख खुल गई। ये चैप्टर नंबर फाइव में आपको बहुत हेल्प करेगा, ध्यान रखना बच्चा। अभी सिर्फ आंसर एक्सप्लेन कर रहा हूं, आगे जाके चैप्टर नंबर फाइव में बहुत हेल्प करेगा, ध्यान देना। तो ये जो Public Deposit है, क्वेश्चन नंबर सिक्स पक्का यहां से आएगा। चैप्टर नंबर फिफ्थ में Public Deposit पूरा चैप्टर वैल्यू वर्थ है, तो अभी समझ लो। Public Deposit है बेटा इंडस्ट्री, ये बैंक कंपनी वाले बोलते हैं बैंक को हटा दो भाई, इनको भी मालूम पड़ गया ये पब्लिक से पैसा लेके हमको देते हैं। तो ये पब्लिक के पास गए और पब्लिक को पूछा, पब्लिक पब्लिक बैंक आपको छह परसेंट देती है ना डिपॉजिट पे, जब आप पैसा डिपॉजिट करते हो तो आपको सिक्स परसेंट मिलता है ना, आप क्या करो बैंक को नहीं देके मुझे दे दो, डायरेक्ट मेरे पास डिपॉजिट करो। मैं बोला भाई तू बैंक थोड़ी है, हम क्या को पैसा डिपॉजिट करते समय तुमको दे, तुम लेके भाग गए तो। मतलब बैंक लेके भाग गए तो बोलता हूँ तो बैंक है, मतलब बैंक है, मोदी जी नहीं है।
बैंक पैसा लेके भाग गई तो, बैंक डूब गई तो, क्या बैंक ने कोई गारंटी दी है, कोई बैंक ने सिक्योरिटी दी है? आप जब भी पैसा बैंक को डिपॉजिट करते हो तो बैंक कोई सिक्योरिटी देता नहीं आपको, एक रिसिप्ट देता है। रिसिप्ट पैसे जमा करने पे आपको फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट मिलती है। तो बोलता है, ये बोलते हैं देखो तुम रिसिप्ट के नाम पे पैसा दे रहे हो ना, तो हम पे ट्रस्ट करो। क्या करो बेटा? ट्रस्ट करो। हम भी आपको क्या देंगे? रिसिप्ट देंगे। क्या देंगे बेटा? रिसिप्ट देंगे, रिसिप्ट देंगे प्लस आपको टेन परसेंट देंगे। कितना परसेंट देंगे? टेन परसेंट। मतलब कुछ तो झोल है, तुम हमको काय को टेन परसेंट दे रहे हो, बैंक से ज्यादा क्यों दे रहे हो, तुम लुटा दोगे हमको, भाग जाओगे, लालच दे रहे हो। ये बोलता भाई लालच विलच कुछ नहीं है, इसमें तेरा भी फायदा मेरा भी फायदा, इसमें तेरा भी फायदा मेरा भी फायदा। जब तुम बैंक को डिपॉजिट नहीं करके डायरेक्टली पैसा कंपनी को डिपॉजिट करोगे तो कंपनी को वो पैसा टेन परसेंट में मिलेगा। तो कंपनी को जो बैंक तेरह परसेंट पे दे रही है उसके बदले वो टेन परसेंट मिलेगा, तो कंपनी को थ्री परसेंट का क्या हो जाएगा? प्रॉफिट हो जाएगा। और आप अगर कंपनी को डायरेक्ट देते हो तो जो छह परसेंट मिलने वाले थे उसके बदले आपको क्या मिलेगा? टेन परसेंट, तो आपको फोर परसेंट का बेनिफिट हो गया। तो अगर बैंक का रोल खत्म कर दूं तो अब कंपनी क्या करती है? Most of the company accept करती है deposits from public. Yes, direct money accepted from public on a name of deposit. Public को बोलना पड़ेगा this is my money and I am depositing with the company. Company ये पैसा मिनिमम फिलिंग द ब्लैंक्स में आएगा मिनिमम सिक्स मंथ और मैक्सिमम थर्टी सिक्स मंथ के लिए पैसा लेती है। कितने महीनों के लिए लेती है बेटा? फिलिंग द ब्लैंक्स में आएगा मैक्सिमम पीरियड क्या है? मिनिमम कंपनी कितने महीने के लिए पैसा लेगी? छह महीना, और ज्यादा से ज्यादा छत्तीस महीने तक आपका पैसा रखेंगी और आपको पैसा रिफंड कर देगी। इसीलिए इसको शॉर्ट टर्म लोन भी कहा जाता है कंपनी की तरफ से, राइट। तो आज हम पढ़ने वाले public deposit, deposit which is accept from the company directly public, public से। और इसके लिए कंपनी कैसे मंगाती तो एडवर्टाइजमेंट कर देती। क्या करती बेटा? एडवर्टाइजमेंट। तो याद रखना Public Deposit का कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा आपको, बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि कंपनी भी बैंक की तरह ही डायरेक्टली पब्लिक से क्या करती है, पैसा एक्सेप्ट करती है ऑन नेम ऑफ डिपॉजिट्स। ये डिपॉजिट शॉर्ट टर्म है कि लॉन्ग टर्म है? शॉर्ट टर्म है। इस डिपॉजिट पे क्या मिलने वाला है? इंटरेस्ट। क्या मिलने वाला है? इंटरेस्ट। क्या कोई गारंटी सिक्योरिटी है क्या? नहीं, ना बैंक देता है ना ये देता है। बट now days secure deposit भी इशू होना शुरू हो गए। मोस्टली अनसिक्योर डिपॉजिट ही होते, company will not give the security against your deposits.
चलिए तो शुरू करते हैं कॉन्सेप्ट आसान लफ्जों में। ये क्या कॉन्सेप्ट था समझ में आया, हकीकत समझ में आई कि बैंक को रूल हटा के कंपनी ने डायरेक्ट किसका कॉन्टेक्ट किया, पब्लिक का, टू एक्सेप्ट द डिपॉजिट। जो नाम से आप पैसा बैंकों को देते हो वही नाम से पैसा आप कंपनी आपसे लेगी। जो नाम कंपनी आपको रिटर्न में रिसिप्ट देती थी, वैसे कंपनी भी, मतलब बैंक आपको रिसिप्ट देती थी पैसे जमा करने पे, वैसे कंपनी भी आपको एक रिसिप्ट इशू करेगी जहाँ पे आपका नाम लिखा होगा, मैच्योरिटी डेट लिखी होगी, रेट ऑफ इंटरेस्ट लिखा हुआ होगा। Right my dear student. A public deposits is a important source. ये कौन सा सोर्स है बेटा? इंपॉर्टेंट सोर्स है। For what? For short term. जी हाँ, शॉर्ट टर्म के लिए। जब कंपनी को शॉर्ट टर्म फंड की रिक्वायरमेंट है, वर्किंग कैपिटल फुलफिल करना है, तब कंपनी इशू करती है deposits. Requirement of the company, company are received fixed deposits from the public for the period of ranging six month से लेके थर्टी सिक्स मंथ, छह से छत्तीस का आंकड़ा याद रखना, छह से छत्तीस का आंकड़ा ये याद रखना बेटा। Minimum six month, maximum thirty six month के लिए पैसा एक्सेप्ट किया जाता है पब्लिक से। Yes my dear student, such deposit are called as a public deposit. वो पैसा जो पब्लिक से एक्सेप्ट करती है as a deposit for a short term loan, उसे पब्लिक का डिपॉजिट कहते हैं। Under this method generally public invest the deposits their saving. Public अपनी सेविंग डिपॉजिट करती है किसके पास में बेटा? Directly company for the various period. Period मैंने बोला minimum six month, maximum thirty six month, छह से छत्तीस का आंकड़ा। पैसा जमा करोगे तो क्या मिलेगा आपको बेटा? इंटरेस्ट मिलेगा। क्या मिलेगा बेटा? Interest by the company on a such deposits mention in the deposit receipt. और कितना परसेंट इंटरेस्ट मिलेगा वो डिपॉजिट रिसिप्ट पे लिखा हुआ होता है। रिसिप्ट इज अ व्हाट? तो रिसिप्ट इज अ एक्नॉलेजमेंट। रिसिप्ट क्या है बेटा? तो एक्नॉलेजमेंट है, एक प्रूफ है कि आपने पैसा लोन पे कंपनी को दिया है। Deposit are the either secured और अनसिक्योर्ड। मोस्टली डिपॉजिट आर अनसिक्योर्ड ही होते, राइट? क्लियर हो चुका बेटा आपको बहुत सिंपल लफ्जों में। तो डिपॉजिट कौन एक्सेप्ट करता है? डिपॉजिट कंपनी एक्सेप्ट करती है। किससे एक्सेप्ट करेगी? पब्लिक से एक्सेप्ट करेगी, राइट? वो for what period? Short term period. क्या पे करेगी? इंटरेस्ट पे करेगी। बस ये चार पांच लाइन लिखनी है अपने आंसर को खत्म करने के लिए। अब थोड़ा टेक्निकल वर्ड पे आते हैं। दो मार्क के डिफाइन में आया public as per the section two subsection thirty one. याद रखना ये तो पूरा अपना 2013 का एक्ट है, तो ये 13 को उल्टा कर देना, 13 को 31 कर देना और 2 को आगे रखना। Section two subsection thirty one Indian company act 2013। Deposit include what? तो deposit is any receipt. Deposit के नाम पे क्या मिलता है हमको? Receipt of money by way of deposit और लोन।
ये कौन इशू करेगा? Company. But does not include a category amount may be prescribed consultation with the Reserve Bank of India. The above expression has been further elaborated in a rule number rule number 2 section 1 subsection, इसको बोलते हैं सेक्शन, इसको बोलते हैं subsection of Company Act 2014. This rule provide deposit means, yes, section 2 subsection, वहां पे लिखा rule 2 section 1 subsection C, Company Act 2014 में लिखा है डिपॉजिट का मतलब क्या है। This rule provide that deposit means any receipt of the money, any receipt of the money in the form of the deposits और लोन। जब भी कंपनी एनी रिसिप्ट इशू करती है on the form of loan, उसे डिपॉजिट कहा जाता है। However deposit not include following, कुछ ऐसे अमाउंट है, कुछ ऐसे लोन है या कुछ ऐसी कैश कंपनी जब रिसीव करती है उसे डिपॉजिट की कैटेगरी में नहीं लिया जाएगा, ऐसा सेक्शन 2014 में क्लियरली मेंशन किया है। तो कौन कौन सी चीजें हैं जिनको आप एज ए डिपॉजिट डिक्लेयर नहीं कर सकते हो, आराम से प्यार से समझो। Deposit does not include, clearly लिखा है डिपॉजिट के अंदर कौन कौन सी चीजें इंक्लूड नहीं होगी। जब भी कंपनी पैसा डिपॉजिट के नाम का एक्सेप्ट करेगी तो किसे डिपॉजिट करेगी? Any receipt which is accepted by company from the public, but following thing is not included in the category of deposits. Company इसे डिपॉजिट नहीं कह सकती। पहला, any amount received from the central government और स्टेट गवर्नमेंट। अगर कंपनी सेंट्रल या स्टेट गवर्नमेंट से कोई पैसा रिसीव करती है तो उसे डिपॉजिट नहीं कहेंगे। Any amount received as a loan from any bank, अगर बैंक से पैसा लिया है, सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा लिया है, स्टेट गवर्नमेंट से पैसा लिया है, तो वो एज अ डिपॉजिट कंसिडर होने वाला नहीं है भैया। Any amount received from the foreign government, by state government, central government या फिर फॉरेन गवर्नमेंट, तीनों गवर्नमेंट में से कोई भी अगर पैसा देता है ना तो वो डिपॉजिट में इंक्लूड करना नहीं है। राइट माय डियर स्टूडेंट। और इंटरनेशनल बैंक, तो ये चार पॉइंट तो समझ गए sir. State government, central government, foreign government अगर पैसा देती है तो इंक्लूड होने वाला नहीं है। अपनी बैंक या इंटरनेशनल बैंक पैसा देती है तो डिपॉजिट में एक्सेप्ट होने वाला नहीं है। आगे, any amount received by a company from any other company, एक कंपनी अगर दूसरी कंपनी से पैसा लेती है तो वो भी डिपॉजिट में कंसीडर किया जाएगा नहीं। राइट माय डियर स्टूडेंट, समझ में आया? यहां तक क्लियर हो गया। पहला, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट से पैसा आया या फॉरेन गवर्नमेंट से पैसा आया तो डिपॉजिट में एक्सेप्ट होगा नहीं। लोन फ्रॉम बैंक है या इंटरनेशनल बैंक है तो भी कंसिडर किया जाएगा नहीं। Money accepted from other company वो भी डिपॉजिट में एक्सेप्ट किया जाएगा नहीं। Right my dear student. Any amount raised by issuing the commercial paper, clearly बोला है अगर कंपनी कमर्शियल पेपर इशू करके पैसा कलेक्ट करती है, उसे भी डिपॉजिट नहीं करेंगे। Any amount raised by issue of bonds, अगर कंपनी बॉन्ड्स बेच के पैसा ले रही है, बॉन्ड्स भी एक सर्टिफिकेट है, कमर्शियल पेपर भी एक डॉक्यूमेंट है जिसको इशू करके कंपनी उधार ले सकती है, तो उसको डिपॉजिट कहेंगे नहीं। Any amount received from the trust, उसे भी डिपॉजिट कहेंगे नहीं। और any amount received by way of subscription of any shares, shares बेच के, डिबेंचर बेच के अगर कोई पैसा आया है तो वो भी डिपॉजिट कहा जाएगा नहीं मेरे बच्चों। तो एक बार फिर से रिकॉल करते हैं, डिपॉजिट मतलब क्या? तो deposit is short term money. Deposit क्या है बेटा? शॉर्ट टर्म मनी है। डिपॉजिट पे क्या पे किया जाएगा? इंटरेस्ट पे किया जाएगा। डिपॉजिट जब कंपनी एक्सेप्ट करती है तो क्या इशू करेगी? Deposit receipt, right my dear student? Yes, company short term loan लेती है उसे डिपॉजिट कहा जाता है। कंपनी किससे पैसा लेगी? पब्लिक से, राइट my dear student. और चैप्टर नंबर फाइव में क्लियरली कहा गया है कि कौन सी कंपनी डिपॉजिट एक्सेप्ट कर सकती है, कौन सी कंपनी नहीं कर सकती है। पब्लिक से डिपॉजिट एक्सेप्ट करने के लिए कुछ टर्म्स एंड कंडीशन बनाई गई है जो हम चैप्टर नंबर फाइव में पढ़ेंगे। बट मेरे बच्चों को ये क्लियर होगा किस चीज को डिपॉजिट कंसिडर नहीं करेंगे under section, under section rule two subsection one. बेटा याद रखना, rule two subsection one clearly कहा है, rule two subsection one section one subsection C 2014। कुछ ऐसी चीजें जिनको डिपॉजिट नहीं कहा जाता है, तो मैंने कह दिया the amount received from the central या स्टेट गवर्नमेंट और international government, foreign government, received loan from bank या इंटरनेशनल बैंक, या फिर amount received from any other company, या अमाउंट रिसीव्ड या amount accept by issuing the bonds, issuing the yes commercial paper, या फिर amount received by issuing the shares और डिबेंचर। ये सभी चीजों को एज अ डिपॉजिट डिक्लेयर किया जा सकता नहीं है। So thank you so much, hope आप लोगों को समझ में आ चुका होगा what do you mean by deposit. Deposit कब इशू होता है? Minimum period six month, maximum period thirty six month. Next answer पे जाने वाले वीडियो रेडी रखना बेटा, अपना जो वीडियो आने वाला है वो आने वाला बॉन्ड्स, और ये बार का क्वेश्चन नंबर फाइव में चार मार्क का क्वेश्चन आएगा फीचर्स ऑफ बॉन्ड्स डंके के चोट पे, तो बने रहना अपने चैनल पे, आने वाला क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। Thank you so much.